Hello everyone, welcome back my channel. कैसे हैं आप सब? अभी फेस्टिवल शुरू हो रहे हैं और फेस्टिवल में घर को सजाना संवारना सबको अच्छा लगता है कि नए नए कपड़े पहनने अच्छे लगते हैं, नए पकवान बनाने अच्छे लगते हैं। उसी तरह से अपनी भी स्किन अच्छी होनी चाहिए, यानी कि जब आप पूरा मेकअप करते हो आपकी भी स्किन चमकनी चाहिए। चेहरे पे ग्लो लाने के लिए करना क्या होता है कि हम Parlour जाना पड़ता है। Parlour जाने के लिए टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है, साथ ही पैसा भी काफ़ी ज़्यादा लगता है। तो आज मैं आपको एक ऐसा डीआईवाई बता रही हूँ जो आपके चेहरे पे ग्लो भी लाएगा, क्योंकि फेस्टिवल में काम बहुत ज़्यादा होता है जिसके कारण थकान भी आ जाती है, फेस थका थका सा लगने लगता है। तो आज मैं आपको इंस्टेंट ग्लो वाला पैक बता रही हूँ जिससे आपके चेहरे पर तुरंत ग्लो आ जाएगा, आपका मुरझाया हुआ चेहरा ना खिल जाएगा। ये फेस पैक बनाना भी बहुत आसान है, इसको हर एज के लोग यूज़ कर सकते हैं, मेल फीमेल सब यूज़ कर सकते हैं, यहाँ तक कि आप बच्चों के भी अप्लाई कर सकते हो। तो उससे आपकी थकान भी जाएगी क्योंकि चेहरा बड़ा फ्रेश फ्रेश सा फील होगा, चेहरे पे ग्लो भी आएगा। तो इस फेस मास्क को कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा डिटेल बताऊंगी। उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मेरा नाम है seema jaitly और मेरे चैनल का नाम है Alok Jaitly. तो प्लीज़ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिएगा जिससे मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जाती रहे। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ आगे इसको शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए अब ये फेस मास्क कैसे बनाना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा मैं बताती हूँ। Let's start.
इस फेस मास्क को बनाने के लिए आपको चाहिए लाल मसूर की दाल यानी कि रेड लेंटिल। ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा स्मूथ करती है, कलर को फेयर करती है। तो इसको आपको पीस लेना है। यहाँ पर मैंने पीस लिया है, आपको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेना है, आसानी से पिस जाएगी। तो इसको मैंने पीस लिया है। एक चम्मच मसूर की दाल चाहिए और एक चम्मच आपको घर का दही हो या बाहर का दही, एक चम्मच आपको दही चाहिए। इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कुछ ड्रॉप, यानी दो से तीन ड्रॉप डालेंगे एसेंशियल ऑयल की। आपके पास जो भी एसेंशियल ऑयल है आप उसकी डाल सकते हो, नहीं तो आप कोकोनट ऑयल की भी दो तीन ड्रॉप डाल सकते हो अगर आपके पास एसेंशियल ऑयल नहीं है। दो तीन ड्रॉप डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एलोवेरा जेल। अब इन चारों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये चारों चीज़ें ही आपकी स्किन को ब्राइट करती हैं, कलर को फेयर करती हैं, फाइन लाइन्स रिंकल्स को दूर करती हैं। मसूर की दाल के बहुत ज़्यादा गाइस फ़ायदे हैं। ये आपकी स्किन को ब्राइट करती है, फाइन लाइन्स रिंकल्स को दूर करती है। अगर स्किन आपकी इवन नहीं है तो इवन टोन कर देती है। और इसका आप देख सकते हो टेक्सचर कितना बढ़िया सा हो गया है, ऐसा क्रीम के जैसा हो गया है। दही आपकी स्किन को दाग धब्बे झाइयों को दूर करता है और साथ में है aloe vera gel. Aloe vera gel तो आपको फ़ायदा पता है, एलोवेरा जेल आपकी स्किन को टाइट करता है, ब्राइट करता है, दाग धब्बों को दूर करता है। और एसेंशियल ऑयल हमने थोड़ा सा डाला है, यहाँ रोज़ हिप एसेंशियल ऑयल लिया था। आपके पास जो भी है आप वो ले सकते हो, नहीं तो आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हो। इस फेस पैक को हम पूरे फेस पे इस तरह से लगा देंगे, आँख के पास भी हम इसको लगा लेंगे। आप देखोगे एक ही बार के यूज़ से आपकी स्किन में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। इसको लगाना है कैसे, छुड़ाना भी कैसे है, इसका भी तरीका आप देख लो। लगा करके हम थोड़ा सा ही छोड़ेंगे, पूरे फेस पे हम अच्छे से लगा देंगे, एक मोटी लेयर लगा देंगे। अगर आप मेल हैं, फीमेल हैं, बच्चे हैं, सबके आप इसको अप्लाई कर सकते हो। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपकी स्किन को नुकसान करेगा। हाँ, मसूर की दाल का आप एक फ़ाइन सा पेस्ट बना लीजिएगा, दरदरा सा ना बनाइएगा। आप दो तीन बार उसको चला दीजिएगा, अगर आपको ऐसा लगे तो आप छान करके उसका एक अच्छा सा स्मूथ सा एक पाउडर बना लीजिएगा। वैसे आप जब दही में मिलाते हो और उसके बाद थोड़ी देर के लिए सेट करने रख दीजिएगा तो वो अच्छे से फूल जाएगी, तो एक जो है एक फाइन सा पेस्ट बन जाएगा। अब इसको हम लगा करके थोड़ी सी देर के लिए छोड़ेंगे, करीबन 10 से 15 मिनट हम इसी तरह से लगा रहने देंगे। आपको सिर्फ बातचीत नहीं करनी, बाकी आप घर का कोई भी काम कर सकते हो। अब इसको छुड़ाने के लिए क्या करेंगे, हम सर्कुलर मूवमेंट में हल्के हल्के हाथों से मसाज करेंगे, क्योंकि अभी हमने पैक लगा लिया है। इसके इंग्रेडिएंट्स अंदर तक अच्छे से वर्क करें और स्किन पे जो भी गंदगी है, मैल है, ब्लैक एंड वाइट हेड्स हैं या फिर पिगमेंटेशन के निशान हैं, फाइन लाइंस, रिंकल्स हैं, वो आपके धीरे धीरे चले जाएं। तो इसलिए मसाज भी ज़रूरी है। लेकिन अगर आप हर दिन लगाते हैं, अल्टरनेट डेज लगाते हो, तो आप वीक में एक या दो बार ही मसाज करनी है, रोज़ आपको मसाज नहीं करनी होगी। यहाँ पर मसाज का तरीका भी यही है कि आपको हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मूवमेंट में आपको मसाज करनी है और नाक के पास, आँख के नीचे भी करनी है, जैसे आँख के नीचे की फाइन लाइन्स, रिंकल्स चले जाएँ। अगर आप बच्चों के लगा रहे हो तब भी जैसे उपटन नहीं लगाते हैं, हल्का सा रगड़ के आप छुड़ाते हो तो बच्चों के भी जो गंदगी है, मैल है, आ, अंदर तक जो फेस के अंदर तक गंदगी चली जाती है, जिसके कारण से पिंपल्स, एक्ने की प्रॉब्लम हो जाती है, वो सब निकल जाते हैं, डेड स्किन निकल जाती है। तो अब हमने यहाँ पर मसाज कर लिया। अब मैं इसको क्लीन भी कराई हूँ और ये देखो मेरा कुर्ता फिर गीला हो गया। <laughs> क्लीन कराई हूँ और इसके बाद जो है माय गॉड, मुझको अपनी स्किन इतनी ज़्यादा सॉफ्ट लगी, मतलब ये दही भी पड़ा है तो आप विंटर्स के लिए, अभी विंटर्स शुरू होने वाले हैं, विंटर्स के लिए भी ये बढ़िया है और हर मौसम में हर एज के लोग भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा है और कैसा लगा अपने कमेंट्स के द्वारा भी ज़रूर बताइएगा। मुझको अपनी स्किन तो खैर बहुत अच्छी लग रही है, मैं अपने बाल भी खो लेती हूँ और आज मैंने अपने बालों को भी जो है शैम्पू किया था तो बहुत अच्छे मेरे बाल हो गए हैं। शैम्पू किया क्या मतलब मास्क एक लगाया था, वो मास्क क्या लगाया था वो भी मैं आपको बताऊंगी अगले वीडियो में। तो आप देख सकते हो मेरे बाल भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, मैं आपको <laughs> दिखा रही हूँ। और ये देखिए स्किन तो काफ़ी अच्छी हो गई। तो आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और अभी शादियाँ शुरू हो रही हैं तो अभी से आप इसको लगाना शुरू कर दीजिए। Thank you for watching, bye. मिलती हैं आपसे।